दोस्तो स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम मिग 31 एक्राफ्ट के बारे में बात करने वाले हैं ये एक सुपरसोनिक इंटरसेप्टर एक्राफ्ट है जैसे की सुवित एर फोर्सेस के लिए डिवेल्प किया गया था इसे मिकोन डिजाइन बिरो ने डिजाइन किया था और इसे मिग 25 फॉक्स बैट एक्राफ्ट की रिप्लेस्मेंट के तावर पर डिजाइन किया गया था ये मिग 25 एक्राफ्ट के उपर बेस्ट है और उसके बहुत सरे डिजाइन एलेमेंट्स को शेर करता है मिक 25 फॉक्स बैट एक्राफ्ट के बारे में तो आप जानते ही होंगे इस एक्राफ्ट को इंडिनेर फॉर्स बहुत लंबे समय तक सीक्रेटली ऑपरेट करती रही थी मिक 25 और मिक 31 एक्राफ्ट दोनों ही दुनिया के सबसे ज़्यदा तेज उड़ने वाले कॉमबेट जेट्स में से एक है ये अभी रशियन एर फॉर्स और कजाकस्तान की एर फॉर्स इस्तेमार करती है तो चलिए अभी इस एक्राफ्ट के बारे में जानते हैं और ये भी जानते हैं कि इस एक्राफ्ट में ऐसा खास क्या है कि ये इतनी ज़्यदा स्पीड से उड़ सकता है और अभी के वारफेर में इसका क्या रोल है मिक 31 फॉक्स हाउंड एक लॉंग रेज टू सीट सूपरसॉनिक इंटरसेप्टर एक्राफ्ट है इसकी पहली फ्लाइट से अपने बर 1975 में हुई थी जब मिक 31 एक्राफ्ट को डिवैल किया गया था तो तब इसे स्टेट आफ दी आर्ट डिजिटल एवियॉनिक्स के साथ ही क्या गया था मिक 31 एक्राफ्ट हर तरह की वैदर कंडिशन्स में काम कर सकता है और ये पहला सुवित फाइटर एक्राफ्ट था जिसमें ट्रू लुक डाउन एंड शू डाउन के विबिल्टी सी अभी तक 500 से ज़्यादा मिक 31 एक्राफ्ट पर डियूस किये गए हैं जिसमें 371 एक्राफ्ट रशियन एरफोर्स को डिलिवर किये गये थे और 30 एक्राफ्ट के जाकस्तान की एरफोर्स के साथ सर्विस में हैं जो बाकी बचे एक्राफ्ट थे उनको सबी को अलग-अलग अपगर्ड प्रोग्राम्स में अलग-अलग वीरियंट्स में अपगर्ड किया गया था अभी रशिया की मिनिस्ट्री अफ डिफेंस ने अनॉंस किया है कि वो मिक-31 एक क्राफ्ट को अपग्रेड करने वाले हैं जो पहले मिक-25 एक क्राफ्ट था वो लो अल्टिट्यूड्स की उपर असानी से नहीं उड़ सकता था उसमें इन एफिशेंट टर्बो जेट इंजिन्स का इस्तिमाल किया गया था जिससे इसकी सुपरसॉनिक स्पीड्स की उपर जो कॉमबेट रेंज है वो कम हो जाती थी जिसके कारण इसके इंजिन के खराब होने का भी खत्रा रहता था मिक 25 फॉक्स बैट एक क्राफ्ट की सभी कम्यों को दूर करने के लिए मिक 31 एक क्राफ्ट को डिवेल्प किया गया था जो की लो अल्टिड्यूट्स की उपर भी उड़ सकता था और रिक्वाइड सुपरसॉनिक स्पीड की उपर भी उड़ सकता था इसमें एक ज़्यादा अडवांस एफिशेंट लो बाइपास रिश्यो टर्बो फैन इंजिन इस्तिमाल किया गया था जिससे इसकी कॉमबेट रेंज भी इंक्रीस हो गई थी इस एक क्राफ्ट की प्रड़क्शन 1979 में शुरू हुई थी और ये 1982 में पूरी तरह ऑपरेशनल हो गया था जब सोविज यूनियन का क्लैप्स हुआ तो तब 20% मिक 31 एक क्राफ्ट को सर्विस से रिमूव कर दिया गया था लेकिन जो मिक 31 एक क्राफ्ट की पूरी फ्लीट में से 75% एक क्राफ्ट थे वो रशियन एर फोर्स में 2006 तक वापिस आ चुके थे जब रशिया की एकॉनमी काफी स्ट्रॉंग हो गई थी मिक 31 एक क्राफ्ट के डिजाइन के बारे में अगर हम बात करें तो इसकी एक हाईली एरोडाइमिक स्ट्रीम लाइन बॉड़ी है जो कि इसे हाई स्पीड के उपर उड़ने की शम्ता देती है और इसके साथ ही लो एल्टिट्यूड के उपर भी उड़ने की शम्ता देती है इसे ऐसे डिजाइन किया गया है कि ये मल्टीपल टारगेट्स को एक ही टाइम पर हाई अल्टिटूड की उपर ट्रैक कर सके और इसका जो एर फ्रेम है वो अलग लग मिटिरियल से बना है इसमें वैल्डेट निकल स्टील का इस्तिमाल किया गया है और इसमें टाइटेनियम और अलुमिनियम एलोई और दो परसेंट कॉम्पोजेट्स का इस्तिमाल किया गया है मिग 31 एक क्राफ्ट के कॉक्पिट के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें डिजिटल अवियोनिक्स का इस्तिमाल किया गया है इसमें multifunction displays का इस्तिमाल किया गया है और liquid crystal displays का इस्तिमाल किया गया है इसे क्राफ्ट के दोनों cockpits में 00 ejection streets का इस्तिमाल किया गया है इसके front cockpit में pilot बैठता है और जो rear cockpit है उसमें weapon system officer बैठता है जो कि इसके radar operations को control करता है और इसके weapon deployment को भी जिससे pilot के उपर workload काफी कम पड़ता है और दोनों की efficiency काफी increase होती है MiG-31 दुनिया का पहला ऐसा aircraft था जिसमें एक faced array radar का इस्तिमाल किया गया था और 2013 तक ये के दुनिया के पहले ऐसे aircraft में से एक था जो कि independently long range air to air missiles को फारी कर सकता था ये दुनिया का पहला operational fighter था जिसमें एक passive electronically scanned array radar लगाया गया था जिसका नाम था जैसलन S-800 इसकी maximum range fighter aircraft के size वाले targets के लिए 200 km थी और ये 10 targets को एक ही time पर track कर सकता था और एक ही time पर 4 targets को attack कर सकता था इसमें Wimple R-33 missile का इस्तिमाल किया गया था इसे aircraft में radar के साथ ही एक infrared search and track system भी लगाया गया था इसमें RK, RLDN और APD 518 Digital Secure Data Links का भी इस्तिमाल किया गया था ये data link ground control centers के साथ communicate करने के लिए इस्तिमाल के जाते थे और जो APD 518 data link था वो MiG-31 aircraft को ज़्यादा से ज़्यादा 4 MiG-31 aircraft जो की उसके साथ हुड रहे हों उनके साथ automatically radar generated data को exchange करने की शमता प्रवाइड करता था इसके साथ ये दूसरे aircraft जिनमें कम sophisticated avionics थे जैसे कि MiG-23, MiG-25, MiG-29 और स्कोई 27 उनके साथ भी radar data share करने की शमता प्रवाइड करता था जो MiG-31M और MiG-31D और MiG-31BM स्टैंडर एक क्राफ्ट हैं उनको जैसलन M radar के साथ अफग्रेड किया गया है इनमें एक बड़ा antenna है और इनकी जो detection range है वो भी काफी ज़्यादा है ऐसी जानकारी है कि ये एक बड़े target जैसे कि एक A-Vox के लिए 400 किलोमीटर दूर से ही track करने की शमता रखता है और ये radar 24 targets को एक ही time पर track कर सकता है और 6 targets को एक ही time पर engage कर सकता है और इसके साथ ही इसकी जो speed detection capability है उसे Mac 5 से Mac 6 तक improve कर दिया गया है जाने कि ये बहुत ज़्यादा तेजी से उड़ने वाले targets को भी बहुत ज़्यादा high probability के साथ destroy करने की शमता रखता है Mac 31 BM दुनिया के कुछ एकलौते ऐसे A-Craft में से एक है जो कि बहुत ज़्यादा low उडने वाली cruise missiles को intercept और destroy करने की शमता रखता है इसके armament की अगर हम बात करें तो इसमें एक GSH 623-23 mm कैनन का इस्तिमाल किया गया है जिसमें 260 rounds का इस्तिमाल किया जाता है इसकी जो main armament है जो main air to air missile है वो R-33 air to air missile है GK-31 long range missiles को भी carry कर सकता है जिसकी range 200 km तक बताई जाती है और ये 4 R-33 long range missiles को carry कर सकता है जिनकी range 300 km तक बताई जाती है और ये R-37 missile को भी carry कर सकता है जो कि एक long range missile है और इसकी range भी 280 km है Wimple R-37M एक Russian hypersonic air to air missile है जिसकी range काफी ज़्यादा है MiG-31 एक ऐसा aircraft जो कि दुनिया की सबसे ज़ा लॉंग रेंज वाली A-2A missiles को कैरी करता है इसके साथ ही ये R-73 शौर्ट रेंज आई-यर missiles को भी कैरी करता है और इसके साथ ही ये R-77 मीडियम रेंज missiles को भी कैरी करता है जिसकी रेंज 100 km तक की बताई जाती है इसके साथ ही ये दूसरे वैपनस को भी कैरी करता है जैसे की KH-31 P missile और KH-58 Anti-Radiation missile और इसके साथ ही इसकी जो अभी तक की सबसे ज़ा पाउरफुल missile बताई जाती है वो है KH-47 M-2 किंजाल हाई-परसीशन हाई-परसॉनिक एरो बलिस्टिक missile जिसकी रेंज 2000 km तक बताई जाती है और इसकी स्पीड मैक 10 की है और ये फलाइट के हर स्टेज के उपर मनुवर कर सकती है जाने कि इस missile को गिरा पाना बहुत मुश्किल है और ये कन्वेंशनल और न्यूकिलर वार हैट्स दोनों को कैरी कर सकती है ये ऐसी missile है जिसने MIG-31 E-Craft को long range strike capabilities प्रोवाइड की है जो MIG-31 E-Craft है उसका main role intercept role है लेकिन इस missile ने इस E-Craft को बहुत long range strike capabilities दे दी है और किंजाल दुनिया की पहली hypersonic missile समेंज से एक है इसके maximum take of weight की बारे में अगर हम बात करें तो इसका maximum take of weight 46,200 kg का है और ये 16,130 किलो ग्राम तक के इंटरनल फ्यूल को कैरी कर सकता है और इसके साथ ही ये एक्सटरनल फ्यूल टैंक्स के साथ भी फ्यूल कैरी कर सकता है इसमें दो इंजिन का इस्तिमाल किया जाता है जो है D30 F6 आफ्टर बर्निंग टर्बो फैन एंजिन्स जो की 93 KN का ड्राइट जनरेट करते हैं और 152 KN का एक इंजिन आफ्टर बर्नर के साथ जनरेट करता है इसकी मैकसिम स्पीड के बारे में अगर हम बात करें तो ये 3000 किलो मितर पर आरकी स्पीड से उड़ सकता है और इसकी क्रूस स्पीड 2500 किलो मितर पर आरकी है इसकी रेंज के बारे में अगर हम बात करें तो दो ड्रॉप टैंक्स के साथ इसकी रेंज तीन हजार किलो मिटर तक है इसकी कॉमबेट रेंज 1450 किलो मिटर तक की है इसकी सर्वी सीलिंग के बारे में अगर हम बात करें तो ये 82,000 feet से ज़्यादा की उचाई के उपर आपरेट कर सकता है इसे क्राफ्ट ने maximum altitude के मामले में बहुत ज़्यादा नए record establish किये है 1977 में इसे क्राफ्ट ने 1,23,520 feet की उचाई को अचीव किया था और इसके बाद इसने फिर से एक नया हाइट record establish किया था जब इसने केवल 4 मिनिट में 35,000 मीटर की उचाई को अचीव कर लिया था और इसके बाद 1975 में इसे क्राफ्ट ने 30,000 मीटर के altitude को केवल 3 मिनिट 9.8 सेकंड में अचीव किया था इसमें 8 hard points हैं इसे क्राफ्ट की technology के बारे में अगर हम बात करें तो ये क्राफ्ट अभी modern standards के मामले में काफी पुराना हो चुका है और अभी इसे अपग्रेड करने का प्लैन है और इसके बाद इसका एक नया variant डिवेल्प किया जा रहा है जो कि जिसे मिक 41 एक क्राफ्ट का नाम दिया गया है जो कि इस एक क्राफ्ट को रिप्लेस करने वाला है मिक 41 एक क्राफ्ट 4 मैग की रफ़तार को अचीव कर सकेगा ऐसा रशिया की मनिस्ट्री आफ डिफेंस कहती है इस एक क्राफ्ट के उपर काम 2013 से ही चल रहा है मिक 31 एक क्राफ्ट अपनी हाइपरसॉनिक मिसाइल के साथ एक बार फिर से चर्चा में आ गया है इस मिसाइल के साथ इस एक क्राफ्ट को बहुत ज़्यादा खदरनाक केविबिल्टी मिल जाती है एक तो इस एक क्राफ्ट की खुद स्पीड बहुत ज़्यादा है और इसको एक हाईपरसॉनिक मिसाइल मिल जाने के साथ ये दुश्मन के उपर बहुत तेजी से अटैक कर स तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जूरू लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जै हंद जै भारत